दोस्तों, आज की वीडियो में बात करूंगा मैं कि जो MK1 type starter होता है इसका Remote wiring कैसे करते हैं। Remote wiring होता क्या है, सबसे पहले तो आप ये समझ लीजिए। मान लीजिए कि आपके घर का टीवी दीवार के ऊपर लगा हुआ चल रहा है, आपने सीधा रिमोट का पावर बटन दबाया और टीवी को ऑफ कर दिया। फिर से कोई बंदा आएगा, रिमोट का पावर बटन दबाएगा, टीवी ऑन हो जाएगा। टीवी के पास जा कर के उसका स्विच दबा के ऑन ऑफ करने की ज़रूरत नहीं है। तो यही सेम टू सेम आपके स्टार्टर में होता है। स्टार्टर लगाया आपका नीचे ग्राउंड फ्लोर पे और आप सेकंड फ्लोर से स्टार्टर को ऑन करना चाह रहे हैं तो सीधा पुश बटन दबाओ और आपका स्टार्टर ऑन हो जाएगा। तो इसी को दोस्तों मैं Remote wiring कहते हैं। जो हमारा थ्री पोल का एमसीबी लगा हुआ है, इसके नीचे वाले पॉइंट पर हम आर बाई बी तीनों फेज दे देते हैं और ऊपर वाले पॉइंट से आर बाई बी तीन फेज को आउट करके जो ओवरलोड रिले लगी हुई है उसके इनपुट पॉइंट पर लेकर जाते हैं। ओवरलोड रिले से नीचे हमारा Contactor लगा हुआ है, तो Contactor से सप्लाई को आउट करके हम अपना मोटर के अंदर कनेक्ट कर देते हैं। पावर सर्किट डायग्राम इतना सिंपल होता है कि इसको कोई भी बना सकता है। दोस्तों बात कर लेते हैं अपना कंट्रोल सर्किट डायग्राम की। कंट्रोल सर्किट डायग्राम बनाने से पहले आपको जो Contactor है इसके ऊपर रेटेड कॉइल वोल्टेज देखना है। मैक्सिमम केसेस में इस टाइप के स्टार्टर में आपको 440 वोल्ट या 415 वोल्ट से ऑपरेट होने वाला Contactor मिलेगा। तो हमें क्या करना है दोस्तों, जो हमारा Contactor का ए वन पॉइंट है यहाँ हम एक फेज को कनेक्ट कर देंगे किसी भी आर बाई बी वाले पॉइंट से उठा करके। यहाँ बाई वाले पॉइंट से एक सप्लाई को आउट करेंगे और Contactor के ए वन पॉइंट पर हम कनेक्ट कर देंगे। एक फेज की हमने वायरिंग कर दी है, अब दूसरे फेज के साथ हम कंट्रोलिंग करते हैं। पहले आपको स्टार्टर समझा देता हूं कि होता कैसा है और उसके बाद आपको समझा दूंगा कि हम अलग से अपना जो Remote wiring करते हैं उसको कैसे करते हैं। तो पहले हम प्रॉपर तरीके से वो चीज़ समझ लेते हैं जो कंपनी से हमें स्टार्टर मिलता है। <laughs> दोस्तों जो हमारा ओवरलोड रिले के ऊपर आर बाई बी तीन फेज आए हैं, यहीं से हम बी वाले फेज से सप्लाई को आउट करेंगे। यहाँ मैं रेड कलर यूज कर रहा हूँ, आपके पास जो भी कलर का तार हो आप यूज कर सकते हैं। और इस सप्लाई को लेकर के जाएंगे जो 94 नंबर पॉइंट है इसके अंदर। 94 और 93 हमारे एनओ पॉइंट होते हैं और जो दूसरा पॉइंट है 95 और 96 ये हमारे एनसी पॉइंट होते हैं। तो 93 से सप्लाई आउट होने के बाद जो हमारा 95 नंबर पॉइंट है इसके अंदर जाती है और 96 नंबर पॉइंट से सप्लाई आउट होने के बाद Contactor के ए टू पॉइंट में कनेक्ट कर देते हैं। अभी हमारा Contactor सिर्फ उतनी देर के लिए ऑन होगा जितनी देर हम ग्रीन पुश बटन को दबाएंगे। अब इस Contactor को होल्ड करने के लिए जो 93 नंबर पॉइंट है यहाँ से एक सप्लाई को आउट करेंगे और Contactor के चौथे वाले पॉइंट पर कनेक्ट कर देंगे। ऐसे करके हमारा ये कंट्रोलिंग कंप्लीट हो जाता है। कंपनी से जो स्टार्टर हमको मिलता है कुछ इस टाइप से आपको वायरिंग किया हुआ मिलता है। अब आपको क्या करना है, इसके अंदर Remote wiring करनी है। दोस्तों Remote wiring करने के लिए आपको दो पुश बटन यूज करने हैं, एक रेड पुश बटन और एक ग्रीन पुश बटन। आप कितनी दूर से स्टार्टर को ऑन करना चाह रहे हैं उतना लंबा आप एक स्क्वायर एम एम का तार ले लीजिए और आप समझिए कि हम Remote wiring करते कैसे हैं। जो हमारा ग्रीन पुश बटन होता है उसको हम ग्रीन पुश बटन के पैरेलल में कनेक्ट कर देते हैं। आप देखेंगे कि जो चौरानवे नंबर और तिरानवे नंबर दो पॉइंट हैं, ये हमारे एनओ पॉइंट हैं। जो ग्रीन पुश बटन होता है वो भी हमारा एनओ पॉइंट होता है, तो इसी के पैरेलल में हम एनओ पॉइंट को कनेक्ट कर देंगे। दोस्तों अगर आप पैरेलल का मतलब नहीं समझ रहे हैं तब भी आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है। तिरानवे नंबर पॉइंट और चौरानवे नंबर पॉइंट में जहां हमारा फेज सप्लाई कनेक्ट है, इसी को थोड़ा सा लूज करेंगे स्क्रू को और दूसरा एक स्क्वायर एम एम का तार कनेक्ट कर लेंगे उतना लंबा जितनी दूर आपको अपना Remote wiring करना, मतलब कि जहां पुश बटन लगाने हैं। तो हम एक तिरानवे से तार निकालेंगे और दूसरा चौरानवे से, दोनों तार को लेकर के जाएंगे और जहां हमने अपना ग्रीन पुश बटन लगा के रखा है उसके दोनों साइड पर कनेक्ट कर देंगे। अभी क्या होगा, चाहे तो आप अपना स्टार्टर के ऊपर वाला ग्रीन पुश बटन दबा लो या फिर आपने दूसरी साइड में अपना ग्रीन पुश बटन लगाया उसको दबा लो, आपका Contactor ऑन हो जाएगा। दोस्तों हमारा स्टार्टर ऑन तो कर सकते हैं हम दूसरी जगह से, लेकिन ऑफ करने के लिए आपको स्टार्टर के पास आना पड़ेगा। तो इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आपको एक रेड पुश बटन और लगाना पड़ेगा वहाँ पे जहाँ हमने ग्रीन पुश बटन लगाया है। तो इस पुश बटन को लगाने का तरीका आप कुछ ऐसे समझिए कि जो तिरानवे नंबर पॉइंट है यहाँ से सप्लाई एक पिचानवे के अंदर जा रही है, तो इस सप्लाई को बीच में से मैं थोड़ा सा कट कर देता हूँ, यहाँ पर आपको लगा के समझा देता हूँ, उसके बाद अलग करके दिखा दूंगा। दोस्तों इस सप्लाई को थोड़ा सा बीच में से मैंने काट के अलग हटा दिया तार को, और यहाँ मैंने एक रेड पुश बटन वाला कॉन्टैक्ट कनेक्ट कर दिया जो हमारा एनसी पॉइंट है। एनसी का मतलब क्या होता है कि नॉर्मल कंडीशन में ये सप्लाई को आगे भेज रहा है। अब अपने ग्रीन पुश बटन को दबाएंगे, हमारा स्टार्टर ऑन हो जाएगा और जो बीच में हमने अपना पुश बटन लगा के रखा है इस पुश बटन को जैसे ही हम दबाएंगे हमारी सप्लाई ब्रेक हो जाएगी और Contactor बंद हो जाएगा। तो इसी तार को ले जा करके हम कनेक्ट कर देंगे अपने रेड पुश बटन में, मतलब कि जो तिरानवे से पिचानवे की तरफ छोटा सा तार आप तो देख रहे हैं जा रहा है, इस तार को उठा करके हम दूसरी साइड में लगा देते हैं उस पॉइंट में जहां हमने ग्रीन पुश बटन और रेड पुश बटन अलग से लगा के रखे हैं। तो ग्रीन पुश बटन से जैसे आप यहाँ देख रहे हो वैसे ही एज इट इज वहाँ पर हम रेड पुश बटन में सप्लाई दे देते हैं एक पॉइंट में, और जो पिचानवे नंबर वाला पॉइंट है यहाँ ला करके कनेक्ट कर देंगे वो सप्लाई जो हमारा रेड पुश बटन से आउट हो रही है। एज इट इज हमारा कनेक्शन हो गया है दो पुश बटन से। अब आप किसी भी पुश बटन से मोटर को ऑन कर सकते हैं और किसी भी पुश बटन से मोटर को ऑफ कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर कोई डाउट रह गया है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक कर देना, अगर अच्छी नहीं लगी है तो आप डिसलाइक कर सकते हैं। और उम्मीद करता हूँ आप चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर ही लेंगे। जल्दी ही मिलूंगा एक नई वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।